सुबह सुबह जब बच्चे स्कूल चले जाते हैं और हत्बेंड ओफिस तो घर की हालात अक्सर बिगड़े हुई होती है अगर हम एक काम को अगले दिन पर टाल दे तो वह अगले दिन के काम को और बढ़ा देता है और अगले दिन का काम इतना ज़ादा होता है कि फिर उसे करने का मन नहीं होता इसलिए काम को अगले दिन पर ने छोड़े मैं हमेशा कोशिस करते हूँ कि आज का काम आज ही हो जाए पर कभी कभी ऐसा हो जाता है कि जो आज का काम होता है वो कल पर टालना होता है क्योंकि कभी-कभी इतना थक जाते है कि कहना ही पड़ता है चलो इस काम को कल कर लेंगे आपके साथ भी ऐसा होता होगा अगर ऐसा होता है तो कमेंट करकर बताए मेरा जो कल का काम था वह थे जो कपड़े धुल कर डाले थे वे सोक चुके थे मैंने इन्हें ने तो तेक्या और नहीं प्रेश की और अपने मन से कहा कि कल कर लूँगी और मेरा काम बढ़ गया अब मैं इन्हें सबसे बाद में काम निप्टाने के बाद प्रेश करकर रखूँगी अब नवरात्रे आने वाले हैं तो नवरात्रे के बारे में एक बात बताना चाहती हूँ वैं भी एक नई सोच के साथ नवरात्री की सुरुवात वर्द से होती हैं हम सांसारिक कर्मों में पढ़कर अपने अंदर कैई बुराईयों को जनम देते हैं उन्हें दूर करने की ये एक वर्ख सोब है एक तरह का नो दिन का कोर्स जिसमें हम आत्मा को निखारते हैं उसकी सुगंध को मैसूस करते हैं बुराईयों का अंध करते हैं यह नो दिन इस्त्री के विभिन रूपों को समझने के भी है और उनके सम्मानवे परतिष्ठा के मनाने के भी है पुरान कहता है कि संसार में इस्त्री का जीवन नव दुरगा के रूपों का ही है हमारी कोशिस होनी चाहिए कि इन दिनों खुद को निखारे हम संसार के लिए कुछ कर पाए हमसे दूसरों को कश्ट ने हो मन में किसी के परती नफरत ने हो तो समझले नवरात्र ने हम पर अपना असर छोड़ दिया है यही एक नवरात्री का छोटा सा संदेश है जो हर किसी को समझना चाहिए यह बरतन सिंक में इतने ज़्यादा भरे हुए है कि एक एक करके बरतन मांजना पड़ रहा है मांजने के साथ साथ धोना भी पड़ रहा है क्योंकि सिंक में जगा ही नहीं है क्यों Means एक अवर्णी साथ काश आर्णी साथ यह सांने पलत भी बादिया शुण आक मैं बडिक इस चार्णी साथ क्या ंवळ आर्णी जब जवरात्यॉ उल्यॉ प्रेकिल लाक, हाब एक जए. व्यानमी प्रें जए. जök बंब पलब इनमे आपसे बाते करते करते काम काम फिनिस हो गया पता ना चला तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई सोच के साथ तो मिलते हैं वेडे पाया फिलादा में एक चर्च मा-प्र-चार आप नवर्योण